सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने Windows 10 का अगर लैपटॉप या कंप्यूटर चला रहे हैं तो उसके अंदर आप Windows 10 का वर्जन को अपडेट कैसे करें, क्योंकि अब Windows 10 का नया अपडेट आ चुका है जो कि feature update 2004 वर्जन है। तो उसी को कैसे अपडेट को डाउनलोड करना है वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आगे तक देखते रहें। और फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि ऐसे टेक्निकल वीडियोस मैं इस चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने पीसी या लैपटॉप जो भी आप चला रहे हैं उसके अंदर यहाँ पर नेट को कनेक्ट करने कर लेना है। वाईफाई या मोबाइल से आप जैसे भी चला रहे हैं उसके अंदर आपका सफिशिएंट डेटा होना चाहिए, क्योंकि विंडोज़ की जो अपडेट होती है वो काफ़ी ज़्यादा एम बी या जी बी की होती है, क्योंकि बड़ी अपडेट्स आती हैं इसके अंदर। तो इसलिए मैंने भी अपने जियो फाई से कनेक्ट कर लिया यहाँ पर, उसके अंदर डेटा भी है अभी, तो ये ध्यान रखना है आपको। और इसके बाद फिर आपको कनेक्शन करने के बाद यहाँ पर सेटिंग्स का आइकॉन यहाँ से भी जा सकते हैं, या फिर ये विंडो बटन पे भी क्लिक करके आप यहाँ से भी सेटिंग्स में जा सकते हैं। यहाँ पे आप डायरेक्टली टाइप करेंगे सेटिंग्स तो यहाँ पर जो है वो उसका आइकॉन ऐप आ जाएगा। देखिए यहाँ पे आ गया ऐप, सेटिंग्स ऐप। तो यहाँ से हम यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। देखिए सेटिंग्स ऐप ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे लास्ट ऑप्शन मिलेगा अपडेट एंड सिक्योरिटी। तो विंडोज़ अपडेट, रिकवरी और बैकअप, ये सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए सर्च कर लेगा विंडोज़ अपडेट, तो इसने सर्च कर लिया। यहाँ पर बता रहा है updates available, last checked today 5:51 PM, मतलब आज शाम को ये चेक किया और इसमें अपडेट जो है मिल गया है। तो यहाँ पर पहला जो है वो two twenty twenty zero eight cumulative update आ रहा है Windows 10 वर्जन के लिए। तो पहले ये जो pending है ये डाउनलोड होगा, उसके बाद हमारा जो है यहाँ पर देख सकते हैं आप feature update to Windows 10 version 2004, the next version of Windows is here. मतलब यहाँ पर पूरा जो है वो काफ़ी कुछ चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं, फीचर्स, नए फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं और सिक्योरिटी के भी इंप्रूवमेंट्स इसके अंदर किए गए। तो यहाँ पर सेलेक्ट डाउनलोड एंड इंस्टॉल का यहाँ पर बटन दिया हुआ है, यहाँ से हम डाउनलोड इंस्टॉल करेंगे इसको। और update will begin after of the other update in your queue, तो इस अपडेट को पहले ये करेगा, उसके बाद इसको यहाँ पर अपडेट करेगा ये। तो फ्रेंड्स इसको यहाँ पर डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे नाउ पे क्लिक करके हम इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ क्लिक। देखिए डाउनलोड और इंस्टॉल पे क्लिक कर दिया है मैंने। लेकिन देखिए इसको अपडेट करने से पहले ये क्या है, क्यू में चला चुका है। ये पहले हमें इसको करना ज़रूरी है। तो ये अभी क्यों pending में क्यों आ रहा है, तो ये pending में इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पर सेटिंग्स में आपको जाना होगा। यहाँ पर वाईफाई जो जिससे भी हमने कनेक्ट किया है उसकी प्रॉपर्टीज़ में जाना होगा मुझे।
प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं मीटर्ड कनेक्शन जो है वो अभी ऑन कर रखा है हमने, क्योंकि हर समय जो है वो बिना अपने आप अपडेट ना हो जाए, हमारा डेटा लॉस ना हो। अगर हम करना चाहते हैं अपडेट तो ही मतलब जो इम्पोर्टेंट अपडेट आए वही हम करना चाहेंगे, तो इसलिए जो है उसको हम मीटर कनेक्शन कर देते हैं। तो अभी हम इसको ऑफ़ कर देंगे और अब वापस से हम अपने अपडेट की सेटिंग्स पर जाएंगे और देखिए इसको वापस से ओपन कर लेते हैं हम और ये अपडेट पर जाते हैं और देखिए इसको pending download अभी बता रहा है ये। एक बार वाईफाई को हम डिस्कनेक्ट करके वापस से कनेक्ट कर लेते हैं। अगर ऐसी प्रॉब्लम आप भी फेस कर देंगे pending download आ रहा है तो एक बार आप यहाँ पर टास्क मैनेजर के अंदर जाइए आप, तो और यहाँ पर आप परफॉर्मेंस टैब पर जाएँ और यहाँ पे अपने वाईफाई का जो स्पीड चेक करें कि कितना स्पीड वो रिसीव सेंड और रिसीव कर रहा है कि नहीं। तो सेंड और रिसीव तो यहाँ पर नॉर्मल ही चल रहा है। वैसे जब डाउनलोड करते हैं हम तो यहाँ रिसीव में ज़्यादा जो है वो वैल्यू दिखाना चाहिए इसमें, लेकिन अभी उतनी वैल्यू आ नहीं रही है। तो एक बार हम अपने लैपटॉप को जो है वो रिस्टार्ट करके ट्राई कर लेते हैं। और ओके ओके देखिए यहाँ पर अपडेट जो है वो चालू हो चुकी है। यहाँ पर देखिए आप रिस्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी हमें। जैसे ही मैंने टास्क मैनेजर में देखा तो यहाँ पर जो है वो स्पीड जो है वो बढ़ चुकी है। अब जो है वो स्पीड बढ़ने का रीज़न यही है कि मतलब अपडेट आना चालू हो चुकी है, क्योंकि इसके अलावा तो हम कोई कुछ चीज़ डाउनलोड कर नहीं रहे हैं। प्रोसेस में जाके देखेंगे तो भी हमको मालूम पड़ जाएगा। प्रोसेस में जाकर हम नेटवर्क पे क्लिक करेंगे, देखिए तो सबसे ज़्यादा नेटवर्क कौन यूज़ कर रहा है, ये देख सकते हैं सर्विस होस्ट नेटवर्क सर्विस 2.6 एमबीपीएस। इसके अंदर जाएंगे, देखिए यहाँ पर डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन जो है वो सबसे ज़्यादा स्पीड ले रहा है, मतलब अपडेट जो है वो आ रही है हमारे पास। एक बार यहाँ पर भी देख लेते हैं हम, कुछ बता रहा है कि नहीं डाउनलोडिंग का, यहाँ तो अभी तक शो नहीं कर रहा है। देखिए एडवांस ऑप्शन में हम देख लेते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन पे जाते हैं यहाँ, एडवांस ऑप्शन नहीं, यहाँ तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अपने आप वो अपडेट होगा, थोड़ा टाइम ले रहा है। यहाँ पर डाउनलोड चल रहा है लेकिन बैकग्राउंड में देख सकते हो यहाँ पर जो है वो 10 एमबीपीएस जो है वो एवरेज स्पीड आ रही है यहाँ पर, और कभी वो 4 से 5 एमबीपीएस भी दे रहा है। सो फ्रेंड्स मैं इस वीडियो को भी यहीं पे पॉज कर देता हूँ। जब जैसे ही अपडेट होता है, अपडेट हो जाता है, उसके बाद मैं आपको इसका पूरे फीचर्स वगैरह जो है वो बताता हूँ। सो फ्रेंड्स इस अपडेट windows 10 का जो feture update है 2004, इसको हमने शाम को 7:30 बजे लगाया था और रात को आप देख सकते हैं 1:30 बजे के करीब जो ये कम्प्लीटली डाउनलोड हो चुका है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर और इंस्टॉल हो चुका है और अब ये रिस्टार्ट मांग रहा है, तो यहाँ पे हम रिस्टार्ट कर देंगे इसको। ये देखिए रिस्टार्ट ना होगा बटन आ चुका है क्योंकि कम्प्लीटली ये pending रिस्टार्ट बता रहा है डाउनलोड और इंस्टॉल होने के बाद, लेकिन अभी भी इसमें काफ़ी कॉन्फ़िगरेशन जो है वो बाकी है।